नमस्कार दोस्तों मैं कुर्शिया कप अप डिजाइन टू बताने जा रहे हूं दूसरा डिजाइन कैसे बनाएंगे इस तरह से सर्कल करेंगे छेट चैन स्टिच बनाएंगे 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 सर्कल करेंगे फिर पहला चैन से इसको हम बिना फंदे का इसको हम लॉक कर देंगे उसके बाद क्या करेंगे चैन बनाएंगे 1, 2, 3, अब क्या करेंगे इसको लेते जाना है पकर के चलना है जिसे कि यह वाला आपको दिखे न 2, 3, 4, यह पकर के चलना है अंदर सब चला जाएगा 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 15 15 15 16 17 15 15 15 15 फंदा बनाएंगे फर्स्ट वाले में इसको बीना फंदा लिए लॉक कर लेंगे अब पफ बनाना मुझे यहां से पफ बनेगा 1 2 3 & 4 लॉक हो गया यह कहां जहां तक जाएगा वहां पे जाकर के इसको लॉक कर देंगे अब यहां देखिए 1 2 & 3 & 4 & 5 देखिए लॉक कर दिये अब यहां पर से हम इसको लॉक कर देंगे जब भी कोई ड्रेस बनाएंगे किनारा बनाना हो तो यह किनारा भी बना सकते हैं यह मैं किनारा भी बताऊंगी 1 2 3 & 4 & 5 ठीक है ना ओके देखिए फिर वह जहां से खत्म किये उहीं से बनाना है घर 2 3 4 & 5 देखिए यहां लॉक कर देंगे फिर 2 3 4 & 5 फिर यहां पे हम लॉक कर देंगे एक और बनेगा 1 2 3 4 & 5 1 2 3 कर देंगे अब अन्हों ज़र हो गया है यह इस तरह से तकिकी बना और के भी है आप मुझे किनारे में बनाना हो जैसे मेरा ये सोटर बन गया है ठीक है ना अब इसका किनारा भड़ना हो तो कैसे करेंगे देखिए बताते हैं अगर मेरा ये ड्रेस माले तयार हो और मैं इसका लास्ट में खुब सूर्थी देना चाहती हूँ माने फिनिशिंग टच ऐसे अच्छा नहीं लगता है किसी ड्रेस में तो चारो तरफ ड्रेस में ब्लाज बनाए या कुछ यूँ बनाए चारो पटी किनारा खुब सूर्थी करने के लिए किनारा कैसे पॉप से भी किनारा हम भर सकते हैं देखिए वान टू थ्री फोर और फाइव लॉक करेंगे लॉक करेंगे फिर हम इसको यहाँ पे लॉक कर देंगे ठीक फिर वही चीज़ करेंगे फिर से करेंगे वान टू थ्री फोर हम फोर में ही करते हैं आप फाइव किजिएगा क्योंकि लंबा विडियो बन जाएगा आपका फिर वान टू थ्री फोर यहाँ लॉक करेंगे फिर वान टू यह मेरा फोर हो गया देखिए मैं दिखाती हूं इस तरह से आप स्वेटर का किनारा भी बना सकते हैं अब बना करके आप सजा भी सकते हैं पूरे में चारो तरफ चारो तरफ किनारा इस तरह से बनाएंगे बहुत ही खुबस्त बनता है आप लोग भी इस तरह से बनाईए और बना करके पहनिए ओके बाई थैंक यू